नमस्कार दोस्तों, मैं आपका स्वागत करता हूँ अपने घर गृहस्थी चैनल में। दोस्तों, आज हम बात करेंगे स्फटिक के बारे में। स्फटिक एक ऐसा स्टोन है जिसे धारण करने से बहुत ही बेनिफिट्स हैं। दोस्तों, आपने अगर हमारा चैनल अभी तक लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए ताकि हमारे आने वाली वीडियो आप तक जल्द से जल्द पहुँच सके। चलिए दोस्तों, आज समय ज़्यादा ना ख़राब करते हुए हम बात करते हैं स्फटिक के बारे में। दोस्तों, स्फटिक रतन हिमालय पे पाए जाने वाला एक रतन है, एक क्रिस्टल है। ये एक ऐसा क्रिस्टल है जिसको धारण करने से हमें कई फ़ायदे मिलते हैं। जैसे कि ये शुक्र ग्रह से संबंधित रतन है। अगर हम चाहें तो शुक्र ग्रह को मजबूत करने के लिए स्फटिक माल का ब्रेसलेट धारण कर सकते हैं। और दोस्तों, हम स्फटिक की माला लेकर के शुक्र ग्रह के मंत्र भी इस पर जप सकते हैं और माँ लक्ष्मी के मंत्र भी इस पर हम जप सकते हैं। दोस्तों, आपने देखा होगा स्फटिक के श्री यंत्र भी मिलते हैं। तो दोस्तों, ये धन को आकर्षित करने के लिए एक बहुत ही अच्छा क्रिस्टल है। दोस्तों, जिन लोगों को धन की कमी हमेशा सताती है उन लोगों को स्फटिक धारण करना चाहिए। स्फटिक धारण करने से धन और दरिद्रता दूर होती है। आर्थिक संकट इस क्रिस्टल को धारण करने से दूर होता है। दोस्तों, अगर आपके घर में अशांति का माहौल रहता है, हमेशा तू तू मैं मैं चलती है या लड़ाई झगड़े चलते हैं, तो इस स्टोन को धारण करने से मन शांत रहता है, लड़ाई झगड़े शांत होते हैं। दोस्तों, जो लोग नेगेटिव एनर्जी से परेशान हैं या जिन लोगों को ऐसा लगता है कि हमें हमारे आसपास कुछ गलत तरीके की नेगेटिविटी है, तो दोस्तों ये एक इतना प्रभावी रतन है या क्रिस्टल है, इसको धारण करने से दोस्तों नेगेटिविटी भी दूर होती है और नकारात्मक शक्तियाँ ख़त्म होती हैं। दोस्तों, इस ब्रेसलेट या माला को धारण करने से पहले आप गंगा जल से स्नान करा के शुक्रवार के दिन माँ लक्ष्मी के मंत्र जप के इसको धारण कर सकते हैं। दोस्तों, ये एक बहुत ही बेहतरीन क्रिस्टल है, इसे आप एक बार धारण करके और इस्तेमाल करके देखें। तो दोस्तों, आज हमने बात की स्फटिक के बारे में। आने वाली वीडियो में हम और किसी क्रिस्टल या और किसी जानकारी को लेके आएंगे। नमस्कार।